यदि आप वही कर रहे हैं जो आप हमेशा से करते आए हैं तो आपको उतना ही मिलेगा जितना हमेशा से मिलता आया है। तो आइए मिलकर कुछ ऐसा करते हैं जो आपने आज तक नहीं किया। अगर आपने बारहवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। एसएससी दे रहा है CHSL के जरिए सरकारी नौकरी पाने का एक सुनहरा मौका। CHSL में अपनी 100% सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का श्योर सिलेक्शन बैच, जिसमें आपकी सभी क्लासेस अनुभवी अध्यापकों के माध्यम से एकदम बेसिक से चलाई जा रही हैं। तो अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER का ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। आज हम डिस्कस करेंगे आपके साइंस के क्वेश्चन नंबर 45 पार्ट ये होगा, जिसमें हम साइंस के प्रीवियस पेपर आधारित क्वेश्चन आपके डिस्कस करेंगे जो आपके सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है ना, जो आपके प्रीवियस पेपर पे पूछे गए हैं, ये इस एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए, पहला क्वेश्चन है कि घरेलू विद्युत परिपथ में प्रयुक्त फ्यूज के लिए रेटिंग निम्न के आधार पर प्रदान की जाती है। जो घरों में फ्यूज तार यूज किया जाता है तो उसके लिए जो रेटिंग यूज की जाती है वो किसके आधार पर की जाती है? वोल्टेज के, करंट के, शक्ति के या प्रतिरोध के? The rating for uses use to domestic electrical circuit is given on the base of voltage है, करंट है, पावर है या रेजिस्टेंस जिसको प्रतिरोध कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा जो रेटिंग दी जाती है ये किसके आधार पर दी जाएगी? ये करंट के आधार पर, यानी कि जो पावर आती है उसके आधार पर दी जाती है, करंट के आधार पर दी जाती है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी, ये आप ध्यान रखिएगा। जैसे आपने देखा होगा ना कि घर में जो फ्यूज तार लगे होते हैं, फ्यूज तार का जो यूज होता है, अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि फ्यूज तार का जो यूज है ये क्यों होता है, तो ओवरलोडिंग से बचने के लिए, ठीक है ना। ओवरलोड अगर आपके घर पर आ जाता है, पावर ओवरलोड हो जाती है या बिजली कभी-कभी पावर हाई वोल्टेज आ जाता है, तो ये उसको पूरे जो आपका बिजली का सामान है उसको बचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ओवरलोड से ये फ्यूज के जो तार हैं फ्यूज हो जाते हैं, जिससे पूरे घर की जो सप्लाई है या पूरी आपकी जो भी कंपनी है, जो भी सिस्टम है, उसकी जो सप्लाई है ये बंद हो जाती है, ठीक है। तो ये इसको सप्लाई को कट कर देगा, जिससे आपके जो इलेक्ट्रिकल सामान है उनमें किसी भी प्रकार के नुकसान से बचाया जा सकता है, इसलिए फ्यूज तार का यूज वहां पर होता है, ठीक है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राथमिक बल नहीं है जो समुद्र की धाराओं को प्रभावित करता है? पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र है, सूर्य द्वारा पात है, गुरुत्वाकर्षण या कोरियोलिस बल जिसको हम कहते हैं। Which of the following is not a primary force that effect ocean current, ठीक है ना, समुद्री धाराओं को प्रभावित नहीं करता, ये आपसे पूछ रहा है कि कौन सा वो प्राथमिक बल नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू, तो ध्यान रखिएगा पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का जो बल होगा ये उसको प्रभावित नहीं करेगा। जबकि अगर हम कोरियोलिस बल की बात करते हैं, आपने सुना होगा कोरियोलिस बल के कारण ही जो समुद्र है इसमें ज्वार भाटाएं आती हैं, ठीक है ना, इसके परिवर्तन के कारण ही, गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण और सूर्य के द्वारा जो आपका फॉल होता है उसके द्वारा भी ये सारी चीज़ें वहां पर समुद्र में धाराओं में परिवर्तन होता रहता है, ज्वार भाटा के कारण भी ये ही बनता है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो कामम नामक उपकरण निम्न में से किस प्रकार के ईंधन से संबंधित है? हाइडल है, ज्वार है, भूतापीय है या परमाणु है? The device name tokamak is related to which of the following types of fuel. तो ये हाइडल है, टाइड है, जियोथर्मल है या एटोम है। ध्यान रखिएगा जो ये टोमम है ये किस प्रकार का फ्यूल है, तो ये आपका ज्वारीय फ्यूल है, यानी कि ज्वारीय ऊर्जा के रूप में ये कार्य करता है, ठीक है ना। ज्वारीय ऊर्जा जो समुद्र में उठती हैं ज्वारीय धाराएं, उनसे जो प्रोडक्शन, पावर प्रोडक्शन किया जाता है, इसको कहा जाता है टोकमम। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही होगा, यानी कि ज्वार को अगर इंग्लिश में आपको याद रखना है इसको टाइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? इसको हम कहते हैं टाइड। ऑप्शन नंबर आपका बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सत्रहवीं शताब्दी में वैक्यूम पंप के आविष्कार के लिए प्रसिद्ध है। इन्होंने सबसे पहले अंतरिक्ष के पूर्ण निर्वात की अवधारणा दी थी, हवा के भार का मापन किया गया था और मौसम की भविष्यवाणी करने के लिए हवा के दाब का इस्तेमाल किया था। ये कौन से वैज्ञानिक थे? ठीक है ना, जॉन कॉफक्राफ्ट हैं, ओटो वान ग्रुएक हैं या एनरिको फर्मी हैं, वेलेरियम मैग्रस हैं। तो ध्यान रखिएगा जिन्होंने सत्रहवीं शताब्दी में वैक्यूम पंप का आविष्कार किया था और इन्होंने सबसे पहले अंतरिक्ष में निर्वात की अवधारणा को जो है इन्होंने प्रस्तावित किया था और मौसम की भविष्यवाणी के लिए हवा के दाब का इस्तेमाल किया था। तो ये वैज्ञानिक का नाम आप ध्यान रखिएगा ओटो वान ग्वेरिके है। क्या नाम है इनका? ओटो वान ग्वेरिके इनका नाम होगा। तो आंसर नंबर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। जो सत्रहवीं शताब्दी में इन्होंने इसका आविष्कार, वैक्यूम, वैक्यूम का मतलब होता है जहां पर कोई माध्यम ना हो, ठीक है ना, जैसे किसी ना किसी तत्व को गुजरने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, ठीक है, जैसे ध्वनि जो है एक माध्यम से ही ये जाती है, ठोस, द्रव, गैस, तीन जो अवस्थाएं हैं ध्वनि इनसे होकर ही जाती है। लेकिन यहाँ पर प्रकाश जो है यानी कि सन ऑफ लाइट जो है इसको माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, ये निर्वात में भी गमन करती है, तो निर्वात भी आप ध्यान रखिएगा। हाइड्रोजन में रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं, ड्यूटेरियम कहा जाएगा, प्रोटियम कहा जाएगा, रेडियम या ट्राइटेरियम इसको कहा जाएगा। Radioactive isotope to hydrogen is called, तो इसको क्या कहेंगे? क्वेश्चन नंबर फाइव, तो इसको कहा जाएगा टाइटेनियम इसको कहा जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्या कहा जाएगा? टाइटेनियम इसको कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही हो जाएगा। ऋणायन तब मानते हैं जब परमाणु इलेक्ट्रॉनिकन ग्रहण करता है, परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है, परमाणु पर बाहर से धनावेश आता है, परमाणु से प्रोटॉन बाहर निकल जाता है। तो anion is formed when, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ऋणायन तब इसको निगेटिव तब माना जाएगा, ठीक है। ऋणायन मतलब या निगेटिव इसको कह सकते हैं जब परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है ना। कौन सा ऑप्शन नंबर ए यहां पर आपका सही होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए, निश्चित ताप पर किसी गैस के दिए हुए द्रव्यमान का दाब उसके आयतन के प्रतिलोमानुपाती होता है, यह नियम किसने दिया है? चार्ल्स का नियम है, बायल का नियम है, डाल्टन का नियम है या ग्राहक का नियम है? The pressure of a given mass of a gas at a certain temperature is inversely proportional it to be volume is the law of, तो इसको क्या कहा जाएगा? क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको कहा जाएगा बायल का नियम, इसको हम कहेंगे बायल का नियम इसको कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए, अग्निशमन यंत्र बोतल में रखे सांद्रीय सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ में निम्नलिखित में से किसका सांद्रण विलयन रखते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट का, सोडियम क्लोराइड का, सोडियम बाइकार्बोनेट का या सोडियम सल्फेट का। कीप द फायर, ठीक है ना, extinguisher in the bottle concentrated solution of which of the following is kept with the concentrated sulphuric acid. तो ऑप्शन नंबर एट का हो जाएगा सी, यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट इसको कहा जाता है। तो आंसर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी। लकड़ी की वस्तुओं में कीड़ों से बचने के लिए उस पर लेपन किया जाता है। जो लकड़ी की वस्तु है ना, आपने देखा होगा इसमें कीड़े लग जाते हैं या दीमक, आप कहते हैं कि दीमक लग गई है भाई, तो इससे बचने के लिए किसका यूज किया जाएगा? जिंक क्लोराइड का, सोडियम क्लोराइड का, अमोनियो क्लोराइड का या सिल्वर ब्रोमाइड का। The protect wooden object from his insects it is the coated on, तो किसका प्रयोग होगा? क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें प्रयोग होता है एक, यानी कि जिंक क्लोराइड का। किसका? इसमें जिंक क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है जिससे उसे दीमक से व कीड़ों से बचाया जा सके। ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा, जिंक क्लोराइड। अच्छा, यहाँ पर जंग से बात आती है तो आपको लोहे से भी पूछा जाता है कि लोहे को जंग से बचाने के लिए किस विधि का यूज किया जाता है, जिसको गैल्वेनीकरण कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको?
गैल्वेनीकरण या गैल्वनाइजेशन इसको हम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर कौन सा ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए चिकित्सा विज्ञान की उस शाखा को क्या कहते हैं जिसका संबंध गुर्दों से है? इसको एप्थोथेलोमोलॉजी कहा जाएगा, कार्डियोलॉजी इसको कहा जाएगा, या ऑटो रिहानोलॉजी इसको कहा जाएगा, या नेफ्रोलॉजी इसको कहा जाएगा। What is the that of branch medical science called which is related to be kidneys? तो क्वेश्चन नंबर टेन का आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आपका हो जाएगा, इसको नेफ्रोलॉजी कहते हैं, जो गुर्दों से संबंधित आपके विज्ञान को अध्ययन कराता है कि जो गुर्दों से संबंधित, किडनी से संबंधित बीमारी हो जाती है। जैसे आपने देखा होगा डायलिसिस एक प्रकार की विधि होती है गुर्दों से पानी को जो अवशोषित करने की, या तो पानी गुर्दों को सही तरीके से पचा नहीं पाते या उसका रिसाइकल नहीं वो कर पाते, सही तरीके से उसका यूज नहीं कर पाते। तो ये सभी जो अध्ययन कराए जाते हैं ये नेफ्रोलॉजी में कराए जाते हैं। किसमें? नेफ्रोलॉजी में। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए विशेष रूप से उमस भरी गर्मी के दौरान शरीर से निकलने वाली दुर्गंध पसीने पर प्रक्रिया पर की क्रिया का कारण होता है मेलेनिन की, नमी की, बैक्टीरिया की या वायरस की। यानी कि जो पसीने से बदबू आती है उसका जो रीजन होता है वो क्या होता है? तो ये एक बैक्टीरिया के कारण ऐसा होता है। Bad odour emitting from the body especially during humid या हुमाइड जिसको हम कहते हैं, summer is due to be action of perception इसको कहा जाता है। तो option number B C sorry आपका सही हो जाएगा, इसको कहा जाएगा बैक्टीरिया के कारण ऐसा आपको मिल जाएगा। चलिए कोलेजन डैश एक प्रकार है कार्बोहाइड्रेट का, प्रोटीन का, विटामिन का या वसा का। Collagen is a type of, तो ये कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, विटामिन्स है या फैट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो ध्यान रखिएगा ये किसका एक कारण है? ये एक प्रोटीन का कारण है, प्रोटीन का एक प्रकार है क्या? ये आपका कोलेजन कार्बोहाइड्रेट इंस्टेंट एनर्जी के लिए दिया जाता है। ठीक है ना, इंस्टेंट एनर्जी की आपको आवश्यकता पड़ती है, उसके लिए इंस्टेंट एनर्जी के लिए फैट का यूज किया जाता है। ध्यान रखिएगा फैट में काफ़ी ऊर्जा होती है जो आपको इंस्टेंट एनर्जी प्रदान करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों को पांच वर्गों में वर्गीकृत करने की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? विलियम पेले के, चार्ल्स डार्विन के, कार्ल वोएसे के या रॉबर्ट व्हिटेकर के। ठीक है ना, तो by whom was the concept of classify organism into the five classes given, तो ये किसने कहा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो ये कहा था किसने? रॉबर्ट विटेकर ने इसको दिया था। किसने? रॉबर्ट विटेकर के द्वारा इसको दिया गया था कि जो पांच वर्ग होते हैं, जैसे आपने सर्प सुना होगा, सरीसर्प सुना होगा, स्तनधारी आपने सुना होगा, ठीक है ना, तो स्तनपायी आपने सुना होगा, तो ये सारी जो कैटेगरीज हैं पांच वर्गों में इसको डिफाइन किया गया था। तो ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पर सही होगा।
पेंसिलिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? जो पेंसिलिन का टीका है इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया था। लुई पास्चे है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, रॉबर्ट कोच है, एम एस चैन है। Which scientist discovered penicillin? Louis Philips, Alexander Fleming. Question number 14, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो हैं ये क्या होंगे? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, इसका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर सही हो जाएगा। पेनिसिलिन की खोज इन्होंने की। पाश्चुरीकरण और रेबीज का जो टीके की खोज की है किसने की? लुई पाश्चे के द्वारा ये दी गई थी, तो ऑप्शन नंबर आपका बी होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? फाइब्रिन के, प्लाज्मा के, हीमोग्लोबिन के या हेपरिन के? Due to presence of which of the blood does not clotting inside the body. तो ये किसके कारण से ऐसा होगा? ये किसके कारण होगा? क्वेश्चन नंबर 15, ये डी हेपरिन के कारण ऐसा होता है। किसके? हेपरिन के कारण ये ऐसा होता है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चलिए ठीक है, तो ये था आज का आपका सेशन। टोटल यहाँ पर 15 क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर 15 में हम देखते हैं कि आपके फिजिक्स, आपकी केमिस्ट्री और आपके बायोलॉजी तीनों के ही क्वेश्चंस यहाँ पर किए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर सेशन था, इसको आपको बड़े ध्यान से आपको इसका देखना है कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा ध्यान रखिएगा आपका CHSL के 2023 के लिए जो वैकेंसीज अभी आई हैं, यहाँ पर 1600 वैकेंसीज आई हैं। कितनी? 1600, जिसमें आपको यहाँ पर SSC MAKER के द्वारा श्योर सिलेक्शन बैच आपके लिए चलाया गया है। कंप्लीट यहाँ पर वीडियो कोर्स आपको मिलेगा, क्लास नोट्स आपको मिलेंगे, एक्सपर्ट जो हमारी फैकल्टी है उसके द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया है, डाउट सेशन की आपको सुविधा दी जाएगी। क्लास बिल्कुल यहाँ पर बेसिक से होगी। कैसे होगी? बिल्कुल बेसिक से क्लासेस होंगी। मात्र 299 में आपको यहाँ पर सभी कोर्सेज कराए जाएंगे। आपका जीएस हो जाएगा, आपका मैथ्स हो जाएगा, रीजनिंग हो जाएगा और आपका इंग्लिश हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा ये सभी कोर्सेज आपको यहाँ पर कराए जाएंगे। तो इस ऑफर का लाभ लेने के लिए आपके पास आज का समय है, यानी आज ट्वेंटीज़ मई है, तो आप इसका लाभ ले सकते हैं जिस बच्चे ने अभी तक इनरोल नहीं किया है। और भी आपके कोर्सेज हैं, जैसे आपका स्पेशल बैच है CRPF के लिए, ठीक है, आपका SSC CGL के लिए स्पेशल संकल्प बैच है यहाँ पर, और ध्यान रखिएगा, ठीक है, इसमें SSC CHSL के लिए भी आपका श्योर सिलेक्शन बैच है, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए भी आपका बैच है। सभी में क्लासेस आपको रिकॉर्डेड मिलने वाली है, डाउट सेशन आपको मिलने वाला है, और कोई भी आपको समस्या होती है तो आप उसको कॉल करके जानकारी वहां से प्राप्त कर सकते हैं। SSC MAKER एप्लीकेशन का डाउनलोड भी आप कर सकते हैं, ठीक है। आपकी क्लासेस की अगर बात की जाए तो ध्यान रखिएगा सुबह छः बजे आपकी करंट अफेयर्स की क्लास है, ग्यारह बजे आपकी जीके जीएस की क्लास होती है भाई, और चार बजे आपकी रीजनिंग की क्लास है, पाँच बजे आपकी हिंदी की क्लास है।
ठीक है। और आपका रात आठ बजे आपकी मैथ्स और रीजनिंग की क्लासेस होती हैं जो बिल्कुल बेसिक से लाइव यहाँ पर चलती हैं यूट्यूब पर, तो सभी बच्चे लाइव जुड़ना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं, आ, ये आपको ध्यान रखना है, सभी जो क्लासेस मैंने आपको बताई ये आपकी क्लासेस जो है लाइव वहाँ पर चलती हैं यूट्यूब पर, किसी भी प्रकार का कोई भी पे आपको नहीं करना है, ठीक है। ये SSC maker आपका जो है एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए आपको लिंक दिया गया है, आप इंस्टाग्राम पे हमें इस आईडी के द्वारा फॉलो कर सकते हैं। ये फेसबुक आईडी है भाई, इसके द्वारा आप हमें फॉलो कीजिएगा, ठीक है। फेसबुक पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ये टेलीग्राम आईडी है भाई, टेलीग्राम पे आपको ज्वाइन करना है, यहाँ पर भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपको कराई जाती हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये आपका ट्विटर चैनल है, ये आपका यूट्यूब चैनल है जिसको आपको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन का बटन दबाना होगा, तो ध्यान रखिएगा। ये था आज का आपका सेशन जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। सेशन को सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे और शेयर करेंगे।